तनू क्या कर रहे बेटा तुस्री मम्मी जी अच्छी बैटी थी बेटा में यह कहा रहे हैं दो चार सब्जी बनेगी पनीर की बना लिए और राजम बना लिए चोले बना लिए खाना बनाना नहीं आता तो फिर क्या है यह फोन चलाना आवे ते रपे पूरे दिन जब देखो फोन में लगी रहे हैं मम्मी आप ऐसे की बोल रही हो अभी अभी तो बोल सकती चल कोई बात नहीं सिखा दूंगे तुझे मैं बता दूंगी कैसे बनेगा भाया मुझे तुझे शिकाने होता तो तुझे क्यों लाती मैं यह बता तो ममी मैंने कभी बनायने अपने घर में, तो कभी जुर रख इनि पडिए मामी बना देती थी अपने आप तो सिक्का भी नतन ने बनाना? उया ममी थोड़ा बूटिर शीकर ही रखर यह, और आप मेरी हैल्प कर दे ना, आप पिर बना लोगी सारा खाना अगर मैं तेरी हेल्प कराऊंगी तो मैं अपने आपने बना लूंगी फिर तेरी हेल्प किलोंगी मैं नू बता मुझे तू मैं क्यों बनवा हूँ तेरी साथ खाना घर की बहुत तू है यह मैं हूँ यह बता मुझे तू मुझे वो बात तो ठीक है बहुतो मैं ही हूँ पर ऐसे थोड़ी न होता है बता यो कितनी जुवान लड़ा रही है मेरे से सरम लियाज है कि ना तुझे थोड़ी गनी मुझे तो ऐसा लगए तुझे अमितने सर पर चड़ा रखाया वो तुझे कुछ नहीं कहता मैं तेरी इतनी देड से ना अब आप सुनने और से मेरी मा से देवान चला दिया मा मैंने चला कैसे सर पर खाना कैसे नहीं बनाएगी अभी बनाएगी तुमारे सामने फीक कहरा है बेटा तू ऐसे रहे हो वणना तो यो सर पर चड़ जाएगी तेरे अब भी देखे जा रही है खड़ी नहीं हो रही हो जा अंब दल जा जा अब भी बना उनका हमाईथी मा तुम्हें बिलकुल भी सरम नहीं आ रही तुम अपने सामने भावी को पिटवाए जा रही हो अरे क्या पीट रहा वो मूँ बता मुझे खाना बनाने को कह दिया इसे कोई गलत कह दिया आग्गे चल के घर भी तो इसी समालना है न समालना मा एक बात बताओ इस घर को समालते हुए तुम्हें भी आखिर 40 साल हो गए और भावी भावी को तो आभी 40 दिन भी न हुए तो ये घर को कैसे समाल लेंगी फिर अभी आखिर ये भी किसी के घर की बेटी है और तुम एक बात सोचो अगर भावी की जिगे हमारी भेहन होती तो क्या तुम जब भी ऐसे करती ही मा कुछ तो सरम करो थोड़ी बहुत तो सरम कर लो तुम जिसांत बेटा तु ठीक कह रहा है तुने मेरी आखे खौल दी और अमित आज के बाद बहुत पहाद मत उठाना अगर ये काम हमारी प्रेट के साथ कुछ करता तुम मैं कैसा लगता तुम जब तुम एक बात समझा रहा हूं तनू बेटा खड़ी हो मैं सिखाऊंगे आस्तो से सारे काम